Web development सीखना तो बस शुरुआती कदम होता है, पर रियल में projects बनाना, उन्हें इफेक्टिवली मैनेज करना असली चैलेंज होता है। Hello world, my name is Waseem and I am a senior software engineer. आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स या फिर पॉइंट्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो कि as a fresher web developer आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार हो सकते हैं। तो क्या है वो सारे पॉइंट्स, जानेंगे इस वीडियो में। स्टार्ट करें नंबर वन पॉइंट के साथ। I believe आपको पता ही होगा, रिक्वायरमेंट एनालिसिस। बहुत बेसिक सा पॉइंट है और सबसे पहला पॉइंट है। हमेशा ये पॉइंट नंबर वन पर ही रहेगा जब भी आपको कोई वेब एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करना होगा। अब पॉइंट क्या होता है, इस पॉइंट का मतलब क्या है? इस पॉइंट का देखो यार सिंपल सा मतलब है, अगर हमारे पास किसी भी टाइप की कोई रिक्वायरमेंट आती है तो हमें डीप डाइव करना है, मतलब उस रिक्वायरमेंट के अंदर घुसना है, समझना है कि उसका मतलब क्या है, क्या क्लाइंट कन्वे कर रहा है, क्या वो कहना चाहता है, क्या उसकी सोच है, क्या उसका विजन है, वो चाहता क्या है हमसे कि हमें किस टाइप का प्रोडक्ट या फिर वेब एप्लीकेशन उसको बना के देना है। ये हमारे लिए भी बहुत ज़रूरी है कि उसको हम अच्छे से एनालिसिस करें, because उसी के बेसिस पे, उस रिक्वायरमेंट के बेसिस पर ही हम आगे के प्लान को बनाएंगे। हम एक रोड मैप रेडी करेंगे कि हाँ, हमें इस इस तरह से इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बनाना है, इस पर्टिकुलर वेब एप्लीकेशन को बनाना है। तो ये बहुत ज़रूरी, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी स्टेप है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पॉइंट है। किसी भी स्टेज पे आप क्यों ना हो, आप एक फ्रेशर वेब डेवलपर हो या फिर या फिर आप एक एक्सपीरियंसड पर्सन ही क्यों ना हो, इस पॉइंट को तो हम मिस कर ही नहीं सकते। इसके बाद पॉइंट नंबर टू आता है रिव्यू एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म या फिर सिस्टम, या फिर कह सकते हैं कि taking reference from existing platforms. इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये देखो सिंपल सा है, जब भी हमारे पास कोई रिक्वायरमेंट आती है या फिर किसी भी टाइप का कोई किसी भी टाइप का हमें वेब एप्लीकेशन बनाना है, जो भी रिक्वायरमेंट आई, अब बहुत ही रेयर केसेस में होता है, बहुत ही रेयर केसेस में कि वो जो रिक्वायरमेंट है या फिर वो जो प्रोडक्ट है वो बिल्कुल यूनिक हो। आज की दुनिया में कुछ भी यूनिक बचा नहीं है। तो जब भी हमारे पास कोई रिक्वायरमेंट आती है किसी भी टाइप की वेब एप्लीकेशन के लिए, तो उस टाइप के जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं, वेबसाइट्स होती हैं, वो ऑलरेडी मार्केट में भरी पड़ी होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको कोई ई कॉमर्स वेबसाइट की ही रिक्वायरमेंट आती है, तो ऐसा थोड़ी ना है कि इंटरनेट पे ई कॉमर्स की वेबसाइट्स अवेलेबल नहीं है, भरी पड़ी हैं। अगर आपके पास कल को एक बिलिंग सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट आती है, तो क्या वो दुनिया का पहला बिलिंग सॉफ्टवेयर होगा? नहीं ना, दुनिया में भरे पड़े हैं। तो सिंपली हमें करना क्या होता है, हमें रेफरेंस लेना होता है, हमें जो एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म्स हैं उनको रिव्यू करना होता है, उनको देखना होता है कि भाई ई कॉमर्स वेबसाइट्स में आखिर कर चल क्या रहा है, किस तरह से बनी हुई है, बिलिंग सॉफ्टवेयर वो किस तरह से चलते हैं, ये किसके लिए, ये हमारे लिए। हम एज ए डेवलपर उनसे रेफरेंस ले सकते हैं या फिर उनको रिव्यू कर सकते हैं। किसके लिए, हमें एक बेसिक आइडिया हो जाता है कि हाँ, हम इस पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट पे क्या चीज़ें किस तरह से उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। कहने का मेरा मतलब ये है, तो हमें ये भी काम करना है। अब जो पॉइंट मैं बताने जा रहा हूँ उसको थोड़ा तवज्जो देना, थोड़ा ध्यान से सुनना। As a fresher I am telling you, as a fresher काफ़ी ज़्यादा मददगार होगा ये पॉइंट अगर तुम समझ गए तो। Create a list of task.
Repeating, create a list of task. इसका मतलब ये कि जो भी रिक्वायरमेंट हमारे पास आती है, हमें अगर कोई वेब एप्लीकेशन या फिर कोई सॉफ्टवेयर बनाना है किसी भी टाइप का, या फिर कोई वेबसाइट ही क्यों ना बनानी हो, फॉर एग्जांपल पाँच पेज की वेबसाइट बनानी है, तो हमें उस वेबसाइट्स को डिवाइड करना पड़ेगा लिस्ट ऑफ टास्क में। मतलब एक सूची बनानी पड़ेगी कि हाँ हमें करना क्या क्या है। फॉर एग्जाम्पल एक बेसिक सी वेबसाइट आई आ, किसी हॉस्पिटल के लिए, उसमें पाँच ही पेज बनाने, home page, about us, services, contact और एक आर डॉक्टर्स फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब इन पाँच पेजेस को तुम पाँच टास्क में डिवाइड कर सकते हो। समझ पा रहे हो मेरी बात? होम पेज एक टास्क होगा, सर्विसेज पेज एक टास्क होगा, डॉक्टर्स पेज एक टास्क होगा, अबाउट अस एक टास्क होगा, कॉन्टैक्ट एक टास्क होगा और डॉक्टर्स ये भी एक टास्क होगा। तो हमने डिवाइड कर लिया कि भाई मेरे मुझे छः पेजेस बनाने या फिर पाँच पेजेस बनाने, तो ये मेरे लिस्ट ऑफ टास्क हैं। अब कहाँ से निकालोगे list of task? Second step पर जाओ फिर से। हम क्या करेंगे, इंटरनेट पर जाके हॉस्पिटल्स की वेबसाइट देखेंगे, आइडिया लेंगे कि हाँ हॉस्पिटल्स की वेबसाइट्स में होता क्या है। समझ पा रहे हो? तो रेफरेंस लिया एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म से या फिर एग्जिस्टिंग वेबसाइट से, और उसके बाद उसकी बदौलत, उसकी मदद से हमने हमारी रिक्वायरमेंट के लिए, जो रिक्वायरमेंट हमारे पास आई है उसको मैच करते हुए एक लिस्ट ऑफ टास्क बनाई। उसके बाद में हम उस पर एक्शन लेंगे, उस पर काम करना शुरू करेंगे। समझ पा रहे हो ना? इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है breaking task into sub task. इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये कि हमने जो लिस्ट ऑफ टास्क बनाया, अगर हमें ये लगता है कि हम एक टास्क को दो टास्क में डिवाइड कर सकते हैं तो वो भी हमें करना है, करना पड़ेगा, तभी हम काम को आसानी से कर पाएंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमने लिस्ट ऑफ टास्क बना लिया पाँच, तो कई बार ज़रूरी नहीं होगा कि हम ये पांच टास्क की लिस्ट भी बना पाएँ। एज अ फ्रेशर बहुत मुश्किल होता है, माय डियर टेलिंग यू, बहुत मुश्किल होता है, बिकॉज हम हम बिल्कुल नए होते हैं। जब तक हम एक प्लेटफॉर्म, एक वेबसाइट नहीं बना लेंगे ना, हमारे लिए सब चीज़ें नहीं है। एक बना लोगे उसके बाद थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा दूसरे पर हाथ आजमाने के लिए। अब हम कर क्या सकते हैं, हमने फॉर एग्जांपल होम पेज पकड़ा, वही हॉस्पिटल की वेबसाइट का होम पेज पकड़ा, उसी को हमने सब टास्क में डिवाइड कर दिया कि ये जो होम पेज है हम इसमें छः सेक्शन बनाएंगे। टॉप वाला सेक्शन होगा हेडर, फिर होगा बैनर, फिर होगा अबाउट अस का एक सेक्शन, ठीक है, फिर होगा सर्विसेज का एक सेक्शन, फिर होगा कॉन्टैक्ट अस का एक सेक्शन। इस तरह से अलग अलग सेक्शंस बना के एक ही टास्क के हमने छः अलग अलग टास्क बना लिए, तो हम थोड़ा और कॉन्फिडेंट फील कर पाएंगे कि हाँ हमने at least home page ready कर लिया। अब हमारे पास एक होम पेज रेडी है, बेस रेडी है, कहने का मतलब ये with what, with each and every sections. हमने हर एक सेक्शन का कुछ कुछ पार्ट उस होम पेज में डाल दिया। अब हम आगे के जो पेजेस हैं उनको इजीली डिज़ाइन कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल हमने होम पेज पे जो सर्विसेज वाला सेक्शन है उस पर तीन ही सर्विसेज डाली, अब हम उसी को रेफरेंस लेते हुए सर्विसेज पेज को भी डिज़ाइन कर सकते हैं और वहाँ पर हम तीन के बजाय बारह सर्विस डालो, पंद्रह डालो, किसने मना किया, और उसके अलावा एक्स्ट्रा कंटेंट भी डाल सकते हैं। समझ पा रहे हो ना मेरी बात जो मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हमें करना क्या है, टास्क को भी सब टास्क में डिवाइड करना है। एक चीज़ यहाँ पर ये भी हो सकती है, देखो एज अ फ्रेशर तुम कहोगे कि भैया हमसे तो लिस्ट ऑफ टास्क ही नहीं बनना बिकॉज हमें तो समझ में ही नहीं आ रहा। तो कोई बात नहीं, इस स्टेज जो अभी मैंने स्टेप बताया ना, divide steps into sub, divide task into sub task, इस पर फोकस करो। इसका मतलब क्या था, मैंने थर्ड वाले स्टेप को स्किप कर दिया, मुझे नहीं पता मुझे कितने पेजेस बनाने, मुझसे नहीं हो रहा, तो तुम अभी फोकस करो सिर्फ और सिर्फ होम पेज पे, समझ गए? सिर्फ और सिर्फ होम पेज पे फोकस करो, उसको बनाओ, उसके बाद आगे के पेजेस ऑटोमेटिक बनते जाएंगे, तुमको पता भी नहीं चलेगा, मतलब कड़ियाँ जुड़ती जाएगी। समझ पा रहे हो ना? समझ में आ रहा है? <laughs> ठीक है, अब लास्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है स्टार्ट कोडिंग। नो डाउट अगर हमने प्लान कर लिया है कि हाँ भाई मुझे होम पेज बनाना है, मैं रेफरेंस उसी का ले रहा हूँ हॉस्पिटल वाली वेबसाइट का, ठीक है। अगर हमने डिसाइड कर लिया कि हाँ हमें होम पेज बनाना है, तो माय डियर डिसाइड कर लिया तो डिसाइड करने से नहीं होगा, स्टार्ट कोड, कोडिंग भी स्टार्ट करनी पड़ेगी। जो बेसिक चीज़ें चाहिए, टूल चाहिए, वो तुम्हारे पास होने चाहिए, मतलब वी एस कोड वगैरह जो भी है, H T M L, C S S, Bootstrap, जो भी चीज़ें यूज़ करनी हो तो उनका बेसिक आइडिया होना चाहिए। अब उन चीज़ों के साथ कोड को स्टार्ट करो और बेस रेडी करो। होम पेज जैसे ही रेडी हो जाएगा तो बाकी की चीज़ें अपने आप रेडी होने लग जाएंगी। गेटिंग माई पॉइंट? पीछे देखो लाइट भी बंद हो गई तुमको दिखाने के लिए, इसको मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। समझ गया ना जो स्टेप्स को मैंने डिवाइड किया। तो एज अ फ्रेशर काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी इन स्टेप्स को अगर तुम समझ जाते हो। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, वेब डेवलपमेंट चुटकियों का खेल उसके बाद में थिंक करना पड़, सोचना पड़ेगा, जो रिक्वायरमेंट आ रही है उसको समझो, कहना क्या चाह रहा है, उसके बाद रेफरेंसेस लो, इंटरनेट पर अवेलेबल हैं, उसके बाद टास्क की लिस्ट बनाओ, उसके बाद अगर वो भी नहीं हो रहा तो लिस्ट ऑफ सब टास्क, जो टास्क हैं उन्हीं के सब टास्क बनाओ, ठीक है। अगर वो भी नहीं समझ में आ रहा तो एक बार में एक ही चीज़ को पकड़ो, ठीक है, कि भाई मुझे तो यही करना है, उसके बाद दूसरी चीज़ पे जाऊँगा, उसके बाद तीसरी चीज़ पे जाऊँगा, ठीक है। ये चीज़ें रेडी कर ली तो फिर बाद में तुमको कोड स्टार्ट करना है, बस कोड स्टार्ट कर दोगे तो चीज़ें अपने आप बनने लग जाएगी। बस इतना ही था इस वीडियो में कहने को। अब अगर वेब डेवलपमेंट सीख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं सीख रहे हो तो इस चैनल पर अगर आ चुके हो तो माय डियर यहीं पर पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है जिसमें H T M L, C S S, JavaScript, P H P सभी की सभी के सभी मैंने एक एक वीडियो के अंदर एक्सप्लेन किए हुए हैं, अच्छे से समझाया हुआ है, प्रोजेक्ट्स भी बनाए हुए हैं, चैलेंज भी चल रहा है इसी चैनल पर, चैलेंज भी चल रहा है जो कि गिव अवे, उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। सब कुछ तुमको लेटेस्ट वीडियोज़ के अंदर मिल जाएगा या फिर प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो do participate in them, okay. इसके अलावा अगर मुझसे कुछ बातचीत करना चाहते हो, इसके मतलब इस वीडियो के बावजूद भी कुछ क्वेश्चंस हो या फिर कुछ भी सजेशन चाहिए तो you can reach me out on LinkedIn, वहीं पे मैं रिप्लाई कर दूंगा। इंस्टाग्राम पे मत आना बिकॉज वहाँ पर अब मैं इतना एक्टिव हूँ नहीं, ओके। बस इतनी थी कहानी। अब हम चलते हैं वापस हमारी कोडिंग वाले रूटीन की तरफ, जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। लारावेल की सीरीज जल्दी आने वाली है, उसके बाद आगे देखते हैं और क्या बनाता है। Okay, see you then, bye bye.